नमस्कार, तथ्य में आपका स्वागत है। मैं हूं मनीष अवस्थी। तथ्य में आज हम बात करेंगे पाकिस्तान में, जी हां, ऐन त्योहार के मौके पर छाई हुई मंदी। जी हां, पाकिस्तान में आसमान छूती महंगाई ने बिगाड़ा है ईद का जायका। दुनिया में ईद अल अजहा का त्योहार 29 जून को धूमधाम से मनाया जाएगा। इस त्योहार पर परंपरा के अनुसार दुनिया भर के मुसलमान किसी एक जानवर, बकरा, भेड़, बैल या ऊंट की कुर्बानी देते हैं। लेकिन इस बार ईद का त्योहार पाकिस्तानियों के लिए काफी महंगा साबित होता है। जी हाँ, होता भी दिखाई दे रहा है। ईद का त्योहार उनकी जेब पर भारी पड़ता दिख रहा है। पाकिस्तान में आसमान छूती महंगाई और खस्ता आर्थिक हालातों के चलते इस बार पाकिस्तानियों के लिए जानवरों की खरीद करना इतना आसान नहीं हो पा रहा। इसका बड़ा उदाहरण है कि इस्लामाबाद और इससे जुड़े शहर रावलपिंडी के पशु बाजारों में दुकानदार दो सप्ताह से डेरा डाले हुए हैं, लेकिन खरीदारों का टोटा बना पड़ा है। ईद के मौके पर बाजारों में जानवरों के प्रति ग्राहकों को लुभाने के लिए दुकानदारों ने कई नई तरीके अपनाए हैं। खासकर ऊंचे ऊंचे ऊंटों, कैमल मार्केट को बेचने के लिए उनको बेहद ही खूबसूरत और आकर्षक बनाया हुआ है। उनको रंग बिरंगे रिबन और झालरों व फुंदनों से सजाया हुआ है। वो अपने पंजों पर थिरकते हुए लोगों को अपनी ओर आकर्षित कर रहे हैं। बावजूद इसके ग्राहक उनको खरीदने में फिर दिलचस्पी नहीं दिखा पा रहे। इसकी पीछे की बड़ी वजह पाकिस्तान में खराब आर्थिक हालात और पाकिस्तानी रुपए की गिरती कीमतें हैं। इसकी वजह से ग्राहक चाह कर भी उनको खरीदने से हिचक रहे हैं। इन बाजारों में दुकानदार किसानों ने करीब दो सप्ताह पहले डेरा डाल लिया था, लेकिन खरीदार अब भी इसकी ओर नहीं बढ़ पाया। बताया जाता है कि पाकिस्तान में अनियंत्रित महंगाई की दर में मई में रिकॉर्ड तोड़ते हुए अड़तीस फीसदी पहुंच चुकी है। इसकी वजह से बाजारों में जानवरों के खरीदारों की भीड़ नहीं उमड़ पा रही, जबकि गुरुवार से ईद का त्योहार शुरू हो रहा है। इस्लामाबाद के पशु बाजार में ऊंटों को बेचने वाले अमानुल्लाह खान लोगों को आकर्षित करने के लिए उनके पंजों पर थिरका रहे हैं, लेकिन महंगाई की मार देखिए ग्राहकों को यह सब रास नहीं आ रहा। खान के चचेरे भाई जकारिया का कहना है कि पिछले साल उनकी अच्छी ईद मनी थी, उनको ऊंटों को बेचने से अच्छा मुनाफा भी मिला था। इसके चलते वह इस बार 18 ऊंट बाजार में लेकर आए हैं, लेकिन अब तक केवल एक ही ऊंट बेच पाए हैं।
ईद के त्योहार पर दुनिया भर के मुसलमान किसी एक जानवर, बकरा, भेड़, बैल या ऊंट की कुर्बानी देते हैं। दोस्तों और रिश्तेदारों को देने से पहले एक तिहाई अपने पास रखेंगे और एक तिहाई का दान करेंगे। सदियों पुराना यह त्यौहार परंपरा से संचालित होता है, लेकिन इस साल भीषण महंगाई की मार झेल रहे मध्यम वर्गीय पाकिस्तानी कुर्बानी नहीं कर पाएंगे। छियालीस साल के खरीदार अली अकबर, जो कि पेशे से बिल्डर हैं, ने कहा कि हमारी आय वही है, लेकिन कीमतें आसमान छू रही हैं। हम इतना पैसा कहां से लाएंगे? एक अन्य ग्राहक जेरक अली एक ऊंट की कीमत के बारे में पूछताछ करने आए थे, जिसकी कीमत दस लाख रुपए यानी कि साढ़े तीन हजार डॉलर तक हो सकती है। पाकिस्तान में ऊंट की बलि आम नहीं है, लेकिन कुछ हो अमीर खरीदार इस जानवर को पसंद करते हैं, क्योंकि इस्लामी नियमों के अनुसार ग्यारह परिवार इसका मांस साझा कर सकते हैं। इस बार हजारों बैलों, गायों, बकरियों और भेड़ों के साथ ढाई सौ से अधिक ऊंटों को इस्लामाबाद बाजार में लाया गया है। तो मंदी की मार आप देख रहे हैं। जी हाँ, दुकानदार जकारिया ने इसकी कीमतों में बाजार टैक्स, बढ़ती चारे और ट्रक किराए की कीमतों के साथ कर्मचारियों के वेतन आदि को शामिल बताया। उन्होंने अनुमान लगाया कि इस बार उनको लाखों रुपए का नुकसान होगा। वहीं पाकिस्तान के उत्तर पश्चिम में मर्दन जिले के एक किसान बख्त जमा मार्केट में दस ऊंट लाए हैं और अब तक केवल एक को पांच लाख रुपए में बेच पाए हैं। खरीदार हक नवाज कहते हैं कि पाकिस्तानी रुपए का मूल्य बुरी तरह से गिर चुका है। इतने महंगे जानवर आखिर कौन खरीदेगा? तथ्य में आज के लिए फिलहाल इतना ही। नमस्कार।